अगर आपकी एज अठारह साल या अठारह साल से ज़्यादा की हो जाती है, यानी कि अगर आप अठारह साल की एज क्रॉस कर लेते हैं तो आपको अपना voter id card के लिए अप्लाई कर देना चाहिए। Voter id card citizenship और आइडेंटिटी प्रूफ का एक वैलिड डॉक्यूमेंट है। Voter id card अगर आप बनवाते हैं तो आपको इसके लिए अपने बी एल ओ के पास जाना पड़ता है, लेकिन आज के इस वीडियो पे मैं आपको voter id card online कैसे बनवाते हैं, voter id card online बनाने का कंप्लीट प्रोसीजर क्या होता है, ये बताने वाला हूँ। हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं चंद्रभान चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल Tech Revenue. आज की इस वीडियो पे मैं आपको voter id card apply करने का कंप्लीट प्रोसीजर बताने वाला हूं।
डिस्क्रिप्शन में आपको voter portal E C I dot G O V dot in website का लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप इस पोर्टल पर आ सकते हैं। ये voter portal Election Commission of India का ऑफिशियल पोर्टल है। इस पर आप डायरेक्ट क्लिक करके आ सकते हैं या फिर आप गूगल के सर्च बॉक्स पे वोटर पोर्टल बीटा सर्च करेंगे तो इस पोर्टल पर आप आ जाएंगे। यहाँ पर अपना voter id card बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा, एक अकाउंट अपना क्रिएट करना पड़ेगा, जिसके लिए क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपना एक जीमेल आईडी फिल करेंगे या फिर अपना एक टेन डिजिट का मोबाइल नंबर फिल करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर हम A B C at the rate Gmail dot com type किए तो यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर आप यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करोगे तो कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर या फिर जो भी आप ईमेल आईडी फिल करेंगे उस पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा। ओ टी पी को आपको यहाँ पर फिल करना है और ये कंटिन्यू हो जाएगा। ओ टी पी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई का बटन इनेबल हो जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, जिसके लिए यहाँ पर पासवर्ड फिल करेंगे। कंफर्म पासवर्ड पे अगेन पासवर्ड इंटर करेंगे और यहाँ पर ये कैप्चा कोड इंटर करेंगे, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे। आपका अकाउंट सक्सेसफुल क्रिएट हो गया है। Welcome to voter portal, welcome पे क्लिक करेंगे। आपके सामने ये डैशबोर्ड आ जाता है। यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल डिटेल्स कंप्लीट करनी है। यहाँ पर आपको अपना नाम फिल करना है। इसके बाद आपको अपना सरनेम फिल करना है। यहाँ पर आप अपना स्टेट चूज़ करेंगे, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। यहाँ जेंडर चूज़ करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। नया voter id card बनाने के लिए आपको न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। आपके सामने ये नाम आ जाएगा, जिस भी नाम से आपने रजिस्टर किया हुआ है। जैसे यहाँ पर ये नाम आ चुका है। इसके बाद let's start पे क्लिक करेंगे।
अगर आपके पास पहले से ही voter id card है तो नो I already have voter I D card पर क्लिक करेंगे। अगर आप फ्रेश voter id card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो yes I am applying for first time, इस पर क्लिक करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू। इसके बाद आपके पास ये ऑप्शन आएगा yes I am a citizen of India residing in India. तो आप अगर इंडिया के अंदर रहते हैं और इंडिया के सिटीजन हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप इंडिया से बाहर रहते हैं और इंडियन सिटीजन हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप इंडियन सिटीजन नहीं हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन आप चूज़ करेंगे, इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी प्लेस ऑफ बर्थ फिल करना है, जहाँ पर भी आपका जन्म हुआ है। इसके बाद यहाँ पर आप अपना स्टेट फिल करेंगे, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आप सिलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज़ करेंगे, मंथ चूज़ करेंगे और डेट चूज़ करेंगे। एक चीज़ यहाँ पर याद रहे, आफ्टर बिफोर दो हज़ार चार यानी कि दो हज़ार चार के पहले के जितने भी लोग हैं, जनवरी दो हज़ार चार के पहले, वही लोग यहाँ से voter id card बनवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में इन डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, एक कोई डॉक्यूमेंट आपको चूज़ कर लेना है। जैसे हम यहाँ पर आधार कार्ड चूज़ करते हैं, आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट या फिर आप अपना पैन कार्ड या फिर इंडियन पासपोर्ट या फिर मार्कशीट चूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने आधार कार्ड चूज़ किया। इसके बाद आपको अपलोड करना है, जिसके लिए सेलेक्ट फाइल टू अपलोड पे जाना है। यहाँ से आप अपना फाइल सेलेक्ट करेंगे। फाइल आपकी सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है, we have done, file है फिनिश। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। इसके बाद यहाँ पर आपको voter id card या अपनी यूनियन टेरिटरी चूज़ करनी है, अपनी असेंबली कौन सी लगती है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। ये साइट बहुत ही अच्छी चलती है। यहाँ पर आप आप अपनी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका लगता है, विधानसभा जो भी आपकी लगती है तो वो आप चूज़ करेंगे। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। इसके बाद यहाँ पर आपका नाम आ चुका है, जो भी आपने नाम फिल किया हुआ था वो यहाँ पर नाम आ चुका है। आपको यहाँ पर सरनेम फिल करना है और हिंदी में आपका नाम कैसे आएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है। सरनेम भी आपको यहाँ पर फिल करना है। अपनी एक प्रोफाइल पिक्चर आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। इसके बाद यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी का प्रकार चूज़ करना है। अगर आपकी डिसेबिलिटी है तो कोई एक प्रकार चूज़ करेंगे, नहीं है तो no disability. Save and continue. अगर आपके फैमिली मेम्बर में किसी का voter id card है तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद enter the name of relatives, तो यहाँ पर आप अपने पिताजी का नाम देंगे, सरनेम यहाँ पर देंगे। इसके बाद enter the name of relative, तो यहाँ पर आप फिर से देंगे। सरनेम यहाँ पर एक आदमी को और दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर रिलेशन में आप फादर, मदर या अदर चूज़ कर सकते हैं। जैसे आप अपना हस्बैंड का, मदर का, फादर का, स्पाउस का दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमने फादर चूज़ किया तो यहाँ पर आप अपना फादर का नाम यहाँ पर सरनेम फिल करेंगे। यहाँ पर अगर आप मदर चूज़ करते हैं तो मदर का नाम और सरनेम फिल करेंगे। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू।
अब आपको यहाँ पर आपका करंट एड्रेस फिल करना है, यानी कि हाउस नंबर, इसके बाद स्ट्रीट, इसके बाद पोस्ट ऑफिस, इसके बाद विलेज, ये सारी चीज़ फिल करेंगे आप। यहाँ पर your constituency in map, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी मैप में यहाँ पर दिख रही है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सेलेक्ट एड्रेस प्रूफ पे क्लिक करना है, जिसके लिए आप इतने सारे डॉक्यूमेंट्स में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप रेवेन्यू डिपार्टमेंट का स्थायी निवास प्रमाण पत्र कर सकते हैं, साथ ही वाटर बिल कर सकते हैं, पासबुक कर सकते हैं, राशन कार्ड कर सकते हैं, या फिर आप अपना इनकम टैक्स असेसमेंट फिल कर सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं। इस प्रकार के डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। इसके बाद यहाँ पर एक डिक्लेरेशन आ जाएगा, जो भी आपने डिक्लेरेशन देना है वो आप यहाँ पर देंगे। यहाँ पर आप ईयर चूज़ करेंगे अपना करंट ईयर, मंथ आप अपना यहीं चूज़ कर लेंगे जो भी वर्तमान में चल रहा है। इसके बाद यहाँ पर जनरल डिक्लेरेशन फिल हो जाएगी। यहाँ पर आपको प्लेस फिल करना है अपना और यहाँ पर अपना नाम फिल करना है एंड सेव एंड कंटिन्यू। आपके सामने आपका पूरा फॉर्म एक बार प्रीव्यू के लिए आ जाएगा। यहाँ पर आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का फॉर्म सिक्स देख सकते हैं। जो भी डिटेल्स आपने फिल की हुई हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएंगी। एक बार सारी डिटेल चेक करेंगे, इसके बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कि कोई डिटेल गलत है तो आप एडिट फॉर्म पे क्लिक करके उसे एडिट भी कर सकते हैं। फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका एप्लीकेशन फाइनल सबमिट हो गया है। इसके बाद आप इसका रेफरेंस नंबर से ट्रैक कर सकते हैं। रेफरेंस नंबर आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया गया है। जो भी आपका स्टेटस होगा वो आप स्टेटस में जाके ट्रेस कर सकते हैं। ट्रेस स्टेटस पे क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर फिल करेंगे और ट्रैक your status पे क्लिक करके आप अपना voter id card का स्टेटस ट्रेस कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना voter id card बनवा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस दिनों में आपके घर पर बाय पोस्ट या बाय बी एल ओ आपका ये आ जाता है।
सो गाइस, ये था आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में आपने जाना कि आप voter id card के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके वीडियो पे कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।